इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ friends कि आप जो है micromax in 2B के मोबाइल फ़ोन में आप जो है bedtime mode को ऑन कैसे कर सकते हैं और यूज़ कैसे कर सकते हैं। तो ये जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देख लीजिएगा और चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए Micromax in two B mobile phone के सेटिंग में जाना है। सेटिंग में आकर दोस्तों आपको आना है नीचे। नीचे आने पर आपको यहाँ digital wellbeing and parental controls का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर आप इसमें नीचे आएँगे तो आपको यहाँ bedtime mode का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। लेकिन दोस्तों देखिए मैं आपको बता दूँ कि अगर आप दोस्तों देखिए digital wellbeing and parental control में पहली बार आएँगे तो आपको शो your data का ऑप्शन भी मिल सकता है, तो आपको उस पर क्लिक करना है। फिर इसमें नीचे आएँगे तो आपको यहाँ bedtime mode का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। <coughs> अब दोस्तों देखिए bedtime mode क्या होता है और क्यों यूज करना चाहिए। तो तो bedtime mode का मतलब ये होता है कि जब आपका सोने का टाइम हो तो फ़ोन अपने आप bedtime mode में चला जाए, और जब आपका उठने का टाइम हो तो आपका फ़ोन अपने आप bedtime mode से हट जाए। और और दोस्तों bedtime mode में होता क्या है कि दोस्तों जब आपके फ़ोन में bedtime mode on हो जाता है तो आपके मोबाइल फ़ोन पर दोस्तों ना तो कोई मैसेज आता है, ना ना नोटिफिकेशन, ना ही किसी का कॉल। मतलब दोस्तों आपको जो है सोने में कोई भी दोस्तों परेशानी नहीं होगा जब आप bedtime mode को ऑन कर देंगे तो। तो देखिए bedtime mode on करने के लिए आपको यहाँ आपको इसे शेड्यूल करना होगा, जिसके लिए आप यहाँ बेस्ड ऑन शेड्यूल पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर स्टार्ट टाइम में दोस्तों वो टाइम डाल देंगे जिस टाइम आप सोते हैं। जैसे दोस्तों मैं जो है रात का रात के 10 बजे सोता हूँ तो हम यहाँ पर 22 को सिलेक्ट करके ओके पर क्लिक कर देंगे, मतलब रात का 10 बजे। और, और दोस्तों हम सुबह 6 बजे उठ जाते हैं तो यहाँ पर हम 6 बजे का टाइम सेलेक्ट कर देंगे, ओके पर क्लिक कर देंगे। और ये दोस्तों सातों डे आपको सिलेक्ट रखना है। तो देखिए इससे क्या होगा कि जैसे ही दोस्तों रात का 10 बजेगा तो आपके फ़ोन में bedtime mode on हो जाएगा, और जैसे ही एंड होगा मतलब 6 बजेगा सुबह का तो bedtime mode बंद हो जाएगा। तो दोस्तों फ़ोन bedtime mode में रहने से ये होता है कि आपके फ़ोन में दोस्तों हो जाता है do not disturb mode on. तो, तो दोस्तों जब do not disturb mode on हो जाता है तो कोई भी कॉल मैसेज नोटिफिकेशन नहीं आता है। जब आप do not disturb में अगर आप कॉल मैसेज और नोटिफिकेशन वाला सेटिंग सेटिंग दोस्तों नन कर देंगे तो अब देखिए इससे क्या होता है, ये आप यहाँ से भी देख सकते हैं। कस्टमाइज पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये बता दिया जाएगा when bed time mode is on, मतलब ऑन हो जाएगा तो क्या होगा, do not disturb mode on मतलब इनेबल हो जाएगा। ग्रे साइकिल मतलब दोस्तों आपका ऐप का कलर दोस्तों रंगीन जो है दोस्तों नहीं रहेगा, सिर्फ आपका ऐप का कलर जो है व्हाइट व्हाइट एंड ब्लैक में ही दिखेगा। उसके बाद एक ऑप्शन मिल जाएगा कीप द स्क्रीन डार्क, मतलब आपका स्क्रीन हो जाएगा डार्क मोड में। और turn off bed time mode at next alarm, तो इस सेटिंग को ऑन रखेंगे तो इससे क्या होगा कि अगर आपने अलार्म लगाया हुआ है फोन में तो जैसे ही अलार्म टाइम होगा तो आपके फ़ोन में bedtime mode बंद हो जाएगा, अगर इनेबल रखेंगे तो, और डिसेबल कर देंगे तब दोस्तों अलार्म बजने पर bedtime mode जो है बंद नहीं होगा, लेकिन इनेबल रखेंगे तो bedtime mode बंद, bedtime mode बंद हो जाएगा अलार्म अलार्म बजने पर। तो इस तरीके से आप जो है इसे सेट करके यूज कर सकते हैं। और अगर आप इसे दोस्तों चार्जिंग के टाइम चाहते हैं कि हमारे फ़ोन में bedtime mode on हो, तो आप यहाँ while charging at bed time पर क्लिक करके आप यहाँ से आप यहाँ से दोस्तों उस टाइम को सिलेक्ट कर दीजिए जिस टाइम फ़ोन को आप चार्जिंग पर लगाते हैं, और जिस टाइम छुड़ाते हैं तो आपको दोस्तों उस टाइम को सिलेक्ट कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही आपका स्टार्ट टाइम होगा तो उस time bed time mode on, और जैसे एंड होगा तो bedtime mode off. तो इस तरीके से आप इसे आप चाहें तो चार्जिंग के वक्त भी यूज कर सकते हैं। और बेस्ड ऑन शेड्यूल पर क्लिक करके आप इसको शेड्यूल करके यूज कर सकते हैं। और अगर आपको इसको बंद करना है तो आपको यहाँ ऑफ का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक कर देना है तो ये बंद हो जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है bedtime mode सेटिंग को आप यूज कर सकते हैं micromax in 2b के मोबाइल में। वीडियो पसंद आया है लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।